नमस्कार दोस्तों, स्वागत करता हूं आप सभी मित्रों का एक बार फिर से हमारे इस chanakya niti के ज्ञानवर्धक और महत्वपूर्ण वीडियो में। दोस्तों, आज के इस वीडियो में हम आपको chanakya niti के अनुसार बताएंगे कि यदि पत्नी पति का ये खास अंग रात के समय दबाती है तो ऐसे घरों में देवी लक्ष्मी की कृपा बनी रहती है। तो मित्रों, कौन सा है वो अंग, आइए जानते हैं इस वीडियो के माध्यम से। दोस्तों, उससे पहले हम आपको एक बहुत ही जरूरी जानकारी देना चाहेंगे। यदि आप अपने जीवन में सफलता प्राप्त करना चाहते हैं, बहुत सारा धन इकट्ठा करना चाहते हैं, तो आपके लिए ये वीडियो बहुत ही लाभदायक होने वाला है। दोस्तों, यदि आप चाहते हैं कि देवी लक्ष्मी आपके पास चलकर आए तो आपको रोजाना सुबह उठकर माता लक्ष्मी की पूजा अवश्य करनी चाहिए, क्योंकि दोस्तों आपके ऐसा करने से माता लक्ष्मी आपसे बहुत ज़्यादा खुश हो जाएंगी। और यदि आप शादीशुदा हैं तो आपको अपनी पत्नी के साथ पूजा करनी चाहिए, क्योंकि दोस्तों हमारे हिंदू शास्त्रों के अनुसार महिलाओं को देवी लक्ष्मी के समान माना गया है। और यदि आप उनके साथ पूजा करेंगे तो आपकी सारी मनोकामनाएं बहुत जल्दी पूरी हो जाएंगी और आप बहुत जल्दी एक मालामाल व्यक्ति बन जाएंगे। तो मित्रों, आपको रोजाना सुबह उठकर इस काम को करने में कभी भी शर्म नहीं करनी चाहिए और उसके बाद अपने माता पिता के चरणों को स्पर्श करके आशीर्वाद अवश्य लेना चाहिए। अब मित्रों, आइए जानते हैं। दोस्तों, आपने देखा होगा पूर्व समय में हमारे पूर्वजों में काफी प्रेम हुआ करता था। वह एक दूसरे का सम्मान करते थे। वही पत्नी भी अपने पति को ईश्वर का रूप मानते हुए उसकी सेवा करती थी। आज से कुछ सालों पहले हमारे घर में स्त्री अर्थात गृहिणी को लक्ष्मी का रूप माना जाता था और हमारे द्वारा उसे लक्ष्मी स्वरूप मानकर वैसा सम्मान भी दिया जाता है। लेकिन आज के आधुनिक दौर में हमारे बीच एक दूसरे के लिए सम्मान कम होता जा रहा है। शादी होने के कुछ समय पश्चात ही घर में झगड़े होने लगते हैं और तो और इस वजह से 20% ऐसे घर जो हमेशा के लिए टूट जाते हैं। हमारे बुजुर्गों ने बताया है, पति पत्नी के बीच में मधुर संबंध होना अति आवश्यक है। एक दूसरे के प्रति पूर्ण विश्वास, सच्ची भावना और सेवा एक अलग ही महत्व को दर्शाती है, क्योंकि आज जो हमारे बच्चे देखते हैं वही हमसे सीखते हैं और यही हमारे संस्कार बच्चों को भविष्य में अच्छे बुरे का फर्क बताते हैं। शास्त्रों के अनुसार जैसा कि आप सब लोग जानते ही होंगे कि लक्ष्मी जी श्री विष्णु जी के साथ श्री सागर में शेषनाग की सैया पर विराजमान रहती हैं और क्षीर सागर में श्री विष्णु जी के चरण कमलों को स्पर्श करती हुई दिखती हैं। इसलिए यही कारण है कि महिलाओं का धन की देवी का स्थान प्राप्त है। अतः एक मान्यता के अनुसार जो भी स्त्री अपने पति के पैरों को दबाती है तो उस घर में हमेशा माँ लक्ष्मी विराजमान रहती हैं और उस घर में खुद माँ लक्ष्मी सदा के लिए विराजमान हो जाती हैं। इसके पीछे ग्रहों का भी एक विशेष महत्व बताया गया है। बताया जाता है कि पुरुषों के पैर से लेकर पिंडली तक का जो भाग होता है वह शनिदेव का होता है और वही स्त्री की कलाई से उसकी उंगली तक का जो भाग होता है वह शुक्रदेव का होता है। ज्योतिष शास्त्र और chanakya niti के अनुसार जब भी शनि पर शुक्र का प्रभाव पड़ता है तो धन की प्राप्ति अवश्य होती है। इसलिए जब स्त्री अपने पति के चरणों को दबाती है तो उस समय धन का एक ऐसा योग बनता है कि आप मालामाल हो जाते हैं और आपको कभी धन के लिए परेशान नहीं होना पड़ता है। तो मित्रों, हमारा आज का ज्ञानवर्धक और नॉलेजेबल वीडियोस बस यहीं तक था।